Hello everyone, welcome to the Hirdevach of Radhiga classes तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Chapter No.4 ताट इस Chemical Kinetics तो Chemical Kinetics है क्या? तो आप इधर वर्ड देख़े हो Chemical केमीकल का नाम आते ही हमें सब को Chemical Reactions याद आ जाते हैं कि यहाँ पर बहुत सारी Chemical Reactions होने वाली है फिर उसके बार है आपके पास kinetics kinetics का मतलब होता है movement ठीक है motion तो एक chemical reaction जो हो रही है उसकी movement के बारे में पढ़ेंगे कि वो कितनी तेजी से होगी कितना fast होगी या कितना slow होगी उसके बारे में हमने पढ़ना है तो वो वली पूरी branch जो होती है वो chemical kinetics के अंदर आती है ठीक है इसमें जितने numerical से मैं try करूंगे कि मैं आपको सारे करा सकूँ तो क्या लिखा है ncrt में सबसे पहले the branch of chemistry which deals with the study of किस की study करनी है reaction के rate की reaction कोई भी हो रही हो उसकी speed की and their mechanism mechanism भी हमने करना था लेकिन वो अभी न डिलीटिट पोर्शन में थोड़ा थोड़ा आइडिया आपको शुरूर दूँगी लेकिन वो अभी है आपका डिलीटिट पोर्शन में called chemical kinetics तो kinetics जो है Greek word है जिसका मतलब होता है kinesis means movement वो chemical reaction जिनके बारे में जिनकी movement के बारे में हमने पढ़ना है ठीक जब आप ncrt पढ़ोगे तो वो आपको must है read करनी must है तो आपको नहीं सबसे पहले बोलेंगे kinetics को chemical reaction जब पहले पढ़ते हैं प्लस वन में thermodynamics को बहुत important chapter बोला जाता है वो भी chemical reactions को पढ़ने के लिए most important है chemistry deal करते है chemical reaction से chemical reaction को समझने के लिए दो आपको आने जाहिए thermodynamics study और kinetic study आने जाहिए thermodynamics study न एक चीज़ बता सकती हमें पूरे laws जब पढ़ लेते हैं क् chemical reaction proceed होगी या नहीं होगी whether this reaction takes place और नोट ये इसका सब से important है इसमें कैसे different forms of energy का हम interconnection देखते हैं फिर Gibbs free energy अन्थाल पी इन सब से हम बता सकते हैं कि reaction feasible है या नहीं है अब feasible है ठीक है माल लिया feasible है हमने पढ़ लिया thermodynamics अब kinetics में क्या पढ़ना है कितनी तेजी पे होगी कित वो thermodynamics class plus one बता रहा है अब वो reaction procedure हो रही है चल रही है वो चल रही है तो वो कितनी तेज है कितनी आप कितनी speed पे हो रही है उसके बारे में पढ़ेंगे ठीक तो thermodynamics और kinetics में आपको ये difference ध्यान रखना है उसके बाद ये कुछ factors हैं जिनके ओपर क्या होता है rate of reaction speed of the reaction depend होती ह तो अब ध्यान रखना जब हमने कभी भी reaction की बात करनी है और उसको chemical kinetics से जोड़ना है suppose मैंने याप एक reaction लिए A plus B अब इसने आगे C plus D बना दिया मुझे ये बताना है कि इसकी speed क्या है इसकी speed क्या है इन दोनों पे depend करेगा कि ये कितनी जल्दी आपस में टकराएंगे और COD बनाने की strike करेंगे ठीक है टकरात हो रहे हैं ठीक है टकराएंगे तो सही आपस के इनके बीच में collision के बारे में पढ़ना है वह mechanism होता है पूरा का पूरा की किस तरह से टकराएंगे क्या collision होगा अभी सिर्फ इतना माइंड में रखना है कि जो reactant होते है ना जब उनको हम क chemical reaction हो रही है तो वह आपस में एक दूसरे के साथ टकराते हैं उनको बोला जाते है कि उनके बीच में collision हो रही है ठीक है हर collision product में नहीं बनती है लेकिन अभी धियान रखो कि A और B reactant है उन्होंने product बनाना है product बनाने के लिए उनको आपस में टकराना पड़ेगा टकराना मतल होगी तो speed बढ़के product बनने के chances हैं ठीक है तो collision मतलब की 2 reactant का आपस में 2 या 2 से ज्यादा reactant का reactant का आपस में टकराना ठीक है तो जितना ज्यादा टकराएंगे उतना ज्यादा possibility है product के बढ़ने की ठीक है बनने की तो rate of the factors on which rate of reaction depends on the collision energy ठीक है collision पर depend करेगा उनके टकराने पर ठीक है अब टकराने के लिए atoms आपस में टकराएं मौलिकी उस आपस में टकराएं तो बहार से क्या करते हैं इनको temperature दे देते हैं temperature आएगा motion होगी टकरा सकते हैं light दे देते हैं light आएगी टकराएंगे surface area यह सारे pressure लगा देते हैं light दे देते हैं particle का size बढ़ा कर देते हैं यह सारे इनके factors हैं ठीक है तो आपने न सिरफ ध्यान रखना है जब कभी भी दो reactant के बारे में आपसे पूछा जाएं कि दो reactant आप अपस में product बनाते हैं तो किस पर depend करते हैं factors main होता है collision energy क्या वो आपस में टकरा रहे हैं उसके बीच में motion हो रही है motion होगा तभी तो अभी मैंने आपको बताया kinesis means motion motion तो होना ही चाहिए वो टकराएंगे उसमें से कुछ टकराने के बाद possibility है कि product बन सकता है product बनेगा तो collision energy में simple सी language में collision energies में अब collision कराने के लिए temperature लगा दो pressure लगा दो light दे दो इस तरह से यह हमने सब factors पढ़ने है तो ध्यान रखोगे इस बात का ठीक है यह important आपको ध्यान रखना है अब ना एक बात का ध्यान रखना जब आप यह पढ़ो एक इसमें आता है catalyst मैं आपको catalyst बाद म में complete होगी और हम catalyst दालें तो हमारे माइंड में आ जाता है catalyst तो speed की reaction को बढ़ा देता है but definition क्या मोलती है which alters the speed of reaction वो reaction की speed को बढ़ा भी सकता है जब बढ़ाएगा तो उसको positive catalyst बोलते हैं जब कम करेगा तो negative catalyst बोलते हैं तो catalyst के topic को हमेशा यह ध्यान रखना कि यह filter करता है speed को कम जादा कर सकता है बीस मिनट में चल रहे है तो क्या मतलब 15 कर दे क्या मतलब उस पर depend करता है और वो पूरा case में आपको पढ़ाने वाली हूं ठीक है तो यह इसके factors है जो आपको ध्यान रखने है अब उसके बाद अब जो हमारी reactions होती है ना वो तीन तरह की हो करने में that is the slow process moderate processes होती है जैसे कि आप जब laboratory में जाते थे आपने class में जब गए लाब में precipitation वगरा करी तो उनको करने में 10-15-20-15 मिनट या कही reaction में वन आर भी रखवा देते थे कि रख दो इसको disturb मत करो ऐसे रख दो तो crystallization वाली processes पे time भी लग सकता है तो ऐसा होता है जो rate of chemical reaction होती है वो तीन तरह की हो सकती है एक slow, एक fast, एक moderate इनके NCRT के जो examples है वो आपको आने चाहिए ठीक है मैंने तो just आपको समझाने के लिए बोला कि इस तरह के example लेकिन आपको example जो है NCRT वाले आए तो वो best है तो fast reaction में precipitate of AGCL, slow reaction, rusting of iron, moderate reaction, inversion of cane sugar and hydrolysis of starch तो ये example मतलब दिम समाग में रखने के लिए वो बाते ध्यान रखो जो आपको याद रहें कि fast reaction यह होती है, slow यह होती है, नमक को पानी में हो गया लेकिन कुछ examples भी आपको ध्यान रखने पड़ते हैं ठीक है अब उसके बास ये आपको ध्यान रखने है अब क्या और है आपको एक reactant दे दिय में अभी time zero है ठीक है यह एक test tube है इस test tube में आपको यह chemical reaction करना चाहरे हो यह आपको reactant पकड़ा दिया और आपने इसको burn करके product बनाना है यह अभी आपके पास A है ठीक है पूरा का पूरा A पड़ा हुआ है अभी आपने heating start नहीं करी time zero है suppose यह आपको 5 molar solution पकड़ाया 5 gram या 5 molar concentration पर ले लेते हैं तो इसकी molarity अभी 5 M है और अभी product तो बना ही नहीं तो product zero है अब उसके बाद एक minute के बाद या जो भी time आपको दिया जाए A कम होता रेगा क्योंकि इसके बीच में A के साथ कुछ और A और भी पड़े हूँ यह आपस में टकराते रेंगे क्योंकि इसको heat करना start कर दिया heat करेंगे collision होगी collision होगी आपस में टकराएंगे टकराने के बाद यहाँ पे कुछ नया product बनना है ठीक है तो धीरे धीरे टकरान के बाद जो हमारा reactant है वो कम होता रहेगा और product बनना start हो जाएगा दो मिनट के बाद यह और कम हो जाएगा product और बन जाएगा चार मिनट तीन मतलब मैं time को इस तरह से specify करके आपको बता रहे हूं कि एक time ऐसा भी आएगा कि reactant और product की concentration आपस में बराबर बराबर हो जाएग और यह बढ़ जाएगा कुछ देर के बाद equilibrium point आजाएगा और यह stable constant भी हो जाने वने आफ्टर equilibrium तो कहने का मतलब क्या है जब कभी भी speed of reaction के बारे में पढ़ा जाता है ना तो reactant तो धीरे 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 खतम होता रहता है with respect to time और product जो होता है वो धीरे धीरे बढ़ता रहता है एक time ऐसा भी आता है कि दोनों की concentration बराबर हो जाए और एक time ऐसा भी आता है कि दोनों की concentration जैसे इसकी कम वततीजारी है उसकी बढ़ती जारी है दोनों की concentration constant भी उचाती है ठीक है तो यहाँपे यह graph आपको यह दिख रहा है ये वाला the speed of a reaction or a change of rate of reaction can be defined as change in concentration of reactant reactant ki concentration भी कम होगी or product in unit time with respect to a time ठीक ये कोई भी reaction रेधी consider a reaction A से B बन रहा है the rate of decrease decrease होगी किसकी reactant ki concentration reactant धीरे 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 कम होगा फिर उसके बाद constant हो जाएगा the rate of increase in concentration और product धीरे धीरे बढ़ेगा और फिर एकदम से constant हो जाएगा clear है तो ये graph यहाँ पे आपने start करना और ये as it is equilibrium chapter में भी था आपका plus one का ठीक उसके बाद अब आगे क्या आता है अब आपको पता लग गया graph में कि reactant धीरे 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 खतम होता जा रहा है और product हमेशा बढ़ता रहेगा product तो इसको कैसे लिखते है reactant जो होता है जो हमारा reactant होता है वो हमेशा क्या होगा disappear with respect to time ठीक है? disappear with respect to time और product क्या होगा appear with respect to time ठीक है? वो क्या होगा? appear with respect to time decrease होगी concentration किसकी reactant की और product की क्या होती रहेगी? बढ़ती रहेगी तो यहाँ पर यह क्या लिखा होगा है? पहले मैं आपको खुछ समझाती हूँ आपको एक reaction दे दी N2 N2 plus 3H2 gives 2NH3 और इस reaction में अब यह reactant है और यह product ठीक है? यह तो आपको normally सब कोई बदा होता है अभी क्या करना है? आपको पता है reactant की concentration हमेशा खतम होती है तो यह क्या होगा? disappear और यह साथ में क्या ओने वल है? appear यह NH3 बन किसकी वज़े से रहे? जब यह दोनों आपस में क्या करेंगे? collide कराएंगे उस में से कुछ possible collision की वज़े से ammonia बन जाएगा मतलब यह सारे एक दूसरे पर responsible है and H2 के साथ collision करेगा और इन दोनों की वज़े से वो बनने वला है अपसे एक दूसरे से relate करते हैं ठीक है? तो एक ना rate of expression बनता है उस rate of expression की according क्या होगा? तो ध्यान से समलना rate expression बनाने सीखेंगे rate expression की according सबसे पहला जो expression था यह सारी चीजे आपस में reactant जितने भी हैं product जितने भी हैं आपस में एक जैसे होते हैं तो equal to का sign लगा लो जितने भी आपको दे रखे हैं यह लगा लिए हो रही है product की concentration with respect to time बढ़ रही है तो कैसे लिखना है हम small change के लिए लिखेंगे d square bracket में square bracket लगाते है rate of reaction के लिए हमेशा square bracket लगानी है n2 dt चीख है? d h2 dt d nh3 dt d या आप इस d को भी अंदर ही लिख लो या भार ही ठीक है ठीक है में आपने इसमें small change का लिख दिया ठीक है यह तो आपको सिरफ मैंने square bracket के लिए लिए अगला काम क्या करना है यह जो coefficient लिखे होए है यहां तह कुछ नहीं है यह और यह यह कैसे लिख देने है 1 by 3 fraction में 1 by 2 ठीक उसके बाद reactant क्योंकि disappear हो रहा है minus का sign product appear हो रहा है यहां पर minus 1 by 3 plus 1 by 2 तो यह expression आपको यहां पर ध्यान रखना है कि minus किसले लगाना है और plus किसले लगाना है ठीक तो अब यह देखो rate of disappearance of A मैंने यह reaction यहां पर consider करी हुई थी A से B बन रहा है A disappear होगा decrease in concentration of A with time taken minus का sign rate of disappearance of B increase in concentration of A यह positive sign अब आपसे question पूछ लें minus sign with A indicate क्या कर रहा है कि concentration A की decrease हो रही है positive sign क्या indicate कर रहा है concentration of B increase हो रही है अब कहीं बार ना question आएंगे minus की sign की वज़े से आप जो numerical करोगी ना आपका answer negative आएगा obviously आएगा तो आपने ध्यार रखने speed कभी भी negative नहीं जाने वाली तो अगर आपका sign negative आ रहा है means आपका answer negative आ रहा है तो एक minus ना अपने आप multiply करके speed को positive कर लेना since A is the negative quantity जो आप निकाल होगे as concentration of reactant is decreases it is multiplied with minus 1 तो आपने इसको minus 1 से multiply कर दिने to make the rate of reaction positive quantity तो speed negative नहीं होती है उसको positive बनाना पड़ेगा तो आप ध्यान रखना जब आप कोई question कर रहे हो और आपका answer क्या आ रहा है negative आ रहा है उस negative को positive करना पड़ेगा क्योंकि speed negative नहीं होने वाली तो एक minus खुद से multiply कर दे ठीक है तो यह हमने सीख लिया अब यहाँ पे देखो आपको बता मैंने यहाँ पे यह delta की जगा d यूज कर लिया small change के लिए तो आप delta भी यूज कर सकते हो same rate expression for chemical reaction CH4 delta square bracket CH4 delta T minus का sign delta 1 by 2 minus 1 by 2 delta O2 तो यह same reaction लिखी हुई है तो यह अब आपका question है यह आपने खुद से करके देखनी है क्या आप यह rate expression बना पाओगे अगर आपको कोई doubt हो तो आप उससे पूछे रहे यह वही question है जो आपके NCRT में दे रखिया यह आपको rate expression बनाना आना चाहिए ठीक है उसके बाद अब हम क्या पढ़ते है next आजेगा हमारे पास देखो क्या होता है जब कभी भी हमने किसी क्या reaction के बारे में पढ़ना है तो क्या ध्यान रखते है reactant को देख लिए कि reactant क्या main reactant को देखते है reactant की concentration ऐसे ऐसे decrease हो रही है यहाँ पर उसकी concentration को note कर लिया कितनी थी यहाँ पर concentration दे रखी है यहाँ पर उसकी concentration यहाँ पर time दे रखा है यहाँ पर उनकी concentration दे रखी है T1 कुछ देर के बाद क्या होगी P2 ठीक है T1, P2 तो इन दोनों में यहाँ पर T1, T2 ठीक तो average rate निकालना हो ठीक है average rate में क्या करते है कि इतना बड़ा gap देख लेंगे कि यहाँ concentration क्या थी कुछ टाइम मैंने बोला 20 मिनट के बाद बताओ concentration क्या थी तो 20 मिनट के gap के बाद 10 पर यह थी 20 पर यह थी नॉर्मली सब कर लेंगे तो average rate में क्या करना होता है कि हमने सिर्फ क्या निकालना है कि concentration देखना होता है कि कितनी decrease हो रही है with respect to time अगली बात जो सबसे important होती है जिस पे ज़्यादा focus किया जाता है instantaneous rate of reaction instantaneous ना small gap के लिए होता है कि इतनी देर में reaction में क्या फरकाया इतनी देर में reaction में क्या फरकाया निचे तो जा रही है decrease तो हो रही है इतनी देर में क्या change आ रहा है उसको instantaneous change बोला जाता है ठीक है तो slope से यहां से भी निकल जाएगा slope से यहां से भी निकाल लोगी ठीक है तो जब हमने small change की बात करते है कि concentration में इतनी concentration में क्या फरकाया है उसको बोलते हैं हम instantaneous change और जो बहुत बड़ा change देख रहे है तो average rate of change ठीक है तो यह दोर definition होगी तो average and instantaneous rate of reaction the average rate of reaction is defined as ratio of the change in concentration of reactant or product of chemical reaction to the time interval जो आपके पास definition आ सकते हैं इसलिए सही से पढ़ना इनको the instantaneous rate of reaction is defined as the change in concentration of infinite small time interval small time interval के लिए जिसको d से denote करेंगे और average को delta से denote कर देते हैं ठीक है यहां से यहां के इतना बड़ा change देख रहे हैं और यहां पर small change की बात करेंगे जब तो small change की जब बात करते हैं instantaneous जब बड़े change बहुत हो तो कोई पढ़ता भी नहीं फिर भी कि जब large change हो रहा हूँ तो average ठीक है ध्यान रखोगे अब यह कोश्चन आपके पास NCR ठीक है तो एक मैं आपको यह वाला करा रही हूँ यह दो की सिर्फ हिंट दूँगी आपने करने हैं आपको एक reaction दी the decomposition of N2O5 in CCL4 at 318 सबसे पहले note करते रहा करो क्या दिया है 318 Kelvin has been studied by monitoring the concentration of N2O5 in the solution initially start Oria reaction the concentration of पहले मैं reaction लिख लेती हूँ 2N2O5 gives 4NO2 plus O2 और इसके बाद क्या करते हैं इसका expression बना लेते हैं expression कैसे बनेगा 1 by 2 D N2O5 DT minus के sign के साथ अभी बताया minus क्योंकि reactant की concentration कम हो रही है 1 by 4 D NO2 square bracket का धियान रखना हो और कोई bracket नहीं डालते है square bracket डालते है D O2 by DT यह मैंने expression तो बना लिया अब वो क्या बोल रहे है initially the concentration of NO2 is 2.3 mol liter inverse and after 184 minutes it is reduced to 2.08 पहले कितनी दे रखी दी 2.33 बाद में 184 minutes के बाद 184 minutes के बाद कितनी होगी 2.08 ठीक है the reaction takes place यह equation दे दी calculate the average rate of this reaction यह पहले कितना दे रखा था 2.33 बाद में कितना दे दिया 2.3 कम हो गया reactant कम होता है ना कम हो गया कितने minute में इतने minute में तो यह बहुत easy दे रखा है पहले यह था फिर इतना हो गया कितने minute में हो रहा है तो मुझे इसका average rate निकालना है ठीक है तो कैसे निकालेंगे 2.33 था फिर 2.08 हो गया इतने minute पे कैसे निकालोगे average rate निकालना हो तो average rate कैसे निकालते है average rate फोर्मूला है final rate minus initial rate divided by T2 minus T1 तो T1 तो initially तो 0 पे इस्टार्ट होई होगी finally कितनी होगी थी 2.08 minus 2.83 divided by 184 minus 0 तो यहां से आपके पास answer आजाएगा ठीक है यही दे रखा था था ना question में 2.33 2.08 184 minutes में तो मैंने यहां से average rate minutes में निकाल दी है ऐसी आपने hours में निकालना है और seconds में निकालना है clear है easy हो जाएगा सिरफ time को आपने एक बार 60 से divide कर देना है और एक बार 60 से multiply कर देना है तो आपका hours और minutes में answer आजाएगा final minus initial rate divided by T2 minus T1 यहां पर यह बताया हुए 184 minutes के बाद कितनी reaction हो गई पहले इतनी थी 184 minutes के बाद इतनी concentration उसकी decrease हो गई तो start तो 0 से ही होई होगी तो 0 184 minus 0 ठीक अब उसके बाद अगली line में क्या बोल रहे है what is the production of NO2 अब इस चीज के बारे में सब हो चुका है इसके बारे में हम सारा कुछ पढ़ चुके है अब इसको किस के साथ equate करना है NO2 के साथ इसको किस के साथ equate करना है NO2 के साथ ठीक है तो इसके लिए हमें rate of expression आने चाहिए इसके लिए क्या आने चाहिए rate of expression तो वो बोल रहे है कि सबसे पहले तो reactant से average rate निकाल दो average rate निकालने के बाद उसकी कितनी decrease हो रही है हमको पता लग चुका है अब आप उसके decrease से ये बताओ कि NO2 बनेगा कितना ठीक है तो सबसे पहले तो मुझे इस reaction को देखे expression मनाने आने चाहिए expression मैंने बना लिया यहाँ पर 1 by 2 यहाँ पर 4 होगी 1 by 4 होगया इसके बादे भी कुछ question ही नहीं है NO2 by dt ठीक है तो यह वाला answer जो मेरा यहाँ से निकलने वाला है इसको मैंने स्पोस यह मेरा answer जो मैंने यहाँ से solve किया यह मेरा answer आगया x ठीक है यह मेरा answer आगया x यह आपने solve करने है यह answer आगया x अब उसके बाद उसको यहाँ पर put कर दो क्योंकि NO2 की concentration time तो मैंने यहां से ले ही लिया है तो उसको यहां पर put कर दो उसकी value को हमने x ले रखा आगे क्या बचा हुआ है 1 by 2 इधर से answer निकाल के रखा इधर आजेगा x is equal to minus का sign यही पर है plus 1 by 4 d NO2 by dt अब मुझे क्या करना है मुझे average rate निकालना है किसका d NO2 by dt का यही बोल रहें ना question में what is the rate rate निकालो NO2 का production का तो मुझे क्या करना है मुझे यह चीज निकालनी है यह चीज निकालने के लिए 4 को इधर भेज दो क्या बनजेगा minus 1 by 2 into में 4 और x की value यह वाली value यहां से average rate निकालके आजेगी जिसको हमन dt चीज है तो यहां से आप इसको solve कर लोगे 2x आपका answer आजेगा बटी answer minus में आएगा एक minus आपने और साथ में multiply करना है क्योंकि आपका rate कभी भी negative नहीं होता है उसको positive बनाना पड़ेगा clear है कि किस तरह से solve परना है अब आगे देखो next question क्या दे रखा है एक और करा रही हू last word आप अपने आप करोगे for a chemical reaction A से B बन रहा है the concentration of reactant changes from 0.03 से 0.02 हो रही है 25 minutes में initially कितनी थी 0.03 finally कितनी होगी 0.02 कितने minutes में होई time को small t से लिया करो कितने minutes में 25 minutes में हमने निकालना है average rate 25 minutes बहुत जादा हो जाते है तो यह average rate रहा आपने निकालना है minutes में और second में बहुत easy है यह तो final minus initial 0.05 minus 0.03 divided by 25 minus 0 और इस minutes को second में भी change कर लेना अब last रोला question आप खुद करोगे यहाँ पर आपने यह देख लेना है कि किस तरा से होगा फिर भी अगर आपको कोई doubt हो तो आप मुझे पूछ सकते हो आप इस question को note कर लेना ठीक है अगर कोई भी doubt है पूछ लेना इना chemical reaction 2 A से product बन रहा है इस 2 का कोई काम नहीं है A से product बन रहा है A की concentration 0.5 से 0.4 और यह 10 minute के अंदर calculate the rate उसका rate निकाले इसली हो जाएगा ठीक अब उसके बाद law of mass action अब हम start करते हैं law of mass action के बारे में मतलब ना मैंने अभी तक जितना बढ़ाया ना और इतना आप भी धियान रखना जब कभी भी कोई chemical reaction की speed की बाद होती है उसमें reactant important होता है reactant पे reaction depend करती है जब reactant पढ़ा ही रहेगा वो हिलेगा ही नहीं तो product बनेगा कैसे तो reactant is main यही law of mass action ने बताया था this law states that rate of any chemical reaction is proportional to the product of masses of reacting species तो main क्या होगा reacting species वो main होने वली है जितने भी आपको reactant दे रखे होंगे उनका product ठीक है which is with each mass raised to power equal to the coefficient ठीक तो अब आपने क्या धियान रखना है जब कभी भी कोई chemical reaction equilibrium में होती है तो इस तरह अगे expressions बनाए जाते थे product को उपर रखके reactant को नीचे मैं equilibrium को explain नहीं करूँगी क्योंकि फिर उसमें war time लग जाएगा तो reactant उपर रख ले प्रोडक्ट को उपर रख लेते थे और reactant को नीचे और उनके जो coefficient होते थे power बना देते थे ठीक है जो कि हमने plus 1 में किया अब मुझे सिरफ आपको एक बात का बताना है लो ओफ मास action क्या होता है मैं एक ही reaction को बाहर बार लेके चलती हूँ आपको दिया N2 प्लस 3H2 गिस 2 NH3 आप से बुचा इसकी speed तो according to लो ओफ मास action ठीक है जो लो ओफ मास action था ना वो chemistry में chemical equilibrium में सबसे पहले explain किया था वहाँ पे हमने KPKC के expression किये थे वहाँ से आया था लेकिन मैं पूरा ना explain करके सिरफ आपको यह बताऊंगी क्या बोलते है rate मतलब speed of a chemical reaction is directly proportional to the product of reactant जो reactant है उनका product ये with raise to the power there's stoichiometric coefficient ये जो आगे stoichiometric coefficient दे रखे है ना ये यहाँ दो कुछ नहीं दे रखा ये ये इनकी power बना दो product को देखो ही मत ठीक है product को देखो ही मत अभी आपने ये देखना है ठीक law of mass action के according जो आपका speed है reaction की किस पर के directly proportional है product of ये product में लगा दिये reactant और ये जो उनका coefficient ये stoichiometric coefficient है यहाँ पर उसकी power बनाते ही ये law of mass action के according था इसको हटाने के लिए rate constant rate मतलब speed is equal to constant के N2 जो भी आपको chemical reaction दियो H2 with race जो भी chemical reaction जो भी stoichiometric coefficient हो वो लिख दो ठीक है उसके बाद अब आता है factors influencing rate of the reaction ये double-double हो गया dependence of the rate of concentration the representation of rate of reaction in terms of concentration of reactant is known as rate low अब इना क्या हो रहा था जब कोई chemical reaction दी जाती थी उस chemical reaction में जैसे मैंने आपको N2 और H2 वाली दी ammonia बनाया मैंने उपर power लगा दी 3 जब इसको experimentally करने की try गया ना क्या तीन hydrogen के molecules चाहिए होंगे तो यह आ नहीं रहा था answer ऐसे ठीक है तो क्या हुआ experimentally कुछ और answer आने लगे theoretically कली तो हमें यह लग रहा था कि जो दिख रहा है वो लिख दो mass action के according जो दिख रहा है वो लिख दो लेकिन जब इसकी speed निकालने की कोशिश करी गई कि hydrogen क्या इतने चाहिए भी या नहीं चाहिए क्या आप तो चाहिए भी हो लेकिन इसको experimentally भी तो करना पड़ेगा तो ऐसा answer आ नहीं रहा था यह power कुछ और आ रही थी ठीक है तो अब ना rate law ने क्या explain किया it is the expression in which reaction rate is given in terms of molar concentration मतलब molarity की बात करनी है ओपर reactant जिसमें सिरफ आपको reactant लेने है product की बात ही नहीं करेंगे हम with each term raised to some power उसके ओपर कुछ power लगानी है power लगानी है which may और may not be क्या पता वो जो stoichiometric coefficient हो वो उसके बराबर हो या वो उसके बराबर ना भी हो वो आपको experimentally data से prove करना पड़ेगा कि मतलब calculate prove नहीं calculate करना होगा कि वो है क्या which may और may not be the same as stoichiometric coefficient of the reacting species in a balanced chemical equation ठीक है तो सबसे पहले तो आपको reaction की balancing आनी चाहिए balancing के बाद rate law of mass action के according तो जो दिख रही है power वो लगा दो लेकिन rate law ने क्या वो हो भी सकती है वो नहीं भी हो सकती उसको experimental data से calculate करना पड़ता है rate law of any reaction cannot be predicted merely by looking at the balanced chemical equation यह नहीं कि chemical reaction देखी power लगा दी that is theoretical but must be determined experimentally आपको इसको experimentally determined करना पड़ता है तब हम सिखेंगे कि हमने इसको निकालना कैसे है ठीक है तो कैसे निकालना है suppose यह question दे दिया आपको इस question में यह बता दिया कि experiment हुए एक दो तीन चार error ना जी इसलिए बार-बार concentration change करके उन्होंने expression मनाए कि यह reaction ऐसे हो रही है ठीक है और यह A है और B और यह आपको बता दिया क्या बन रहा है the following results have been obtained using the chemical study of the reaction तो हमारे पास जो reaction दे रखी है 2 A प्लस B गिव C प्लस D C प्लस D बन रहा है ठीक है अब A B 1 2 3 4 चार बार यह reaction करके देखी और उन्ह चारों चारों में क्या किया कहीं बार A की concentration को change कर दिया कहीं बार B को कहीं बार अलग-लग concentration पी उनको चेक किया क्या हमें पता लगेगा ठीक है तो experimental data को करने से पहले आपको लिखना है rate is equal to K A और B यह according to rate low है according to rate low mass action होता तो मैं तो A की उपर power लगा देती 2 लेकिन अभी तो पता ही नहीं है कि वो है क्या है वो तो हमें prove करनी है तो इसलिए उसको क्या ले लिया X और Y क्या ले लिया X और Y clear है X और Y अब मुझे ना क्या करना है इस X और Y की value को calculate करना है इस data का यूज करके कि actual में उनकी power क्या है मेभी इसके equal आजए मेभी इसके equal ना आए अब मैंने यह पूरा expression मना दिया rate product को देखते है रेक्टन छोड़ दो यहां पे कुछ power है वह power 1 भी हो सकती है टू भी हो सकती है experimental डाटा का टी सेम है इनको उठाया करो सब वैसे तो आप किसी को भी पिक करके या रख सकते हो लेकिन इन पर पहले focus किया करो तो अब करना क्या है पहले एक को लेते हैं एक की divided by ऐसे divide करना है rate second ठीक है यह बना होगे सबसे पहले सबसे पहला step हो गया अब rate third में यहां पर expression यह रहा rate का expression इसको ध्यान से देखना rate third rate लिख होगे यहां पर third is equal to k a a की उपर x b की उपर y ठीक है फिर rate इसको दुबारा से बता रही हूँ rate for k a a की उपर x उसकी power x b की power y clear है अब मैंने सिरो value put करनी है ठीक यह आ गया अभी rate third rate third कितनी value है rate initial rate कितनी value है 2.88 तो मैंने rate third की जगा लिख दिया 2.88 into 10 raise to power minus 1 divided by rate second second का कितना है 7.2 into 10 raise to power minus 2 ठीक मैंने सिरो rate third यहां से rate third उठाया यहां लिख दिया rate second यहां से उठाया यहां लिख दिया अब आगे k निच्चे भी क्या लिखा हो है k यह बना दिया a a की concentration second third के case में 0.3 0.3 उपर x लिख दो बी की concentration second के case में 0.3 बी की concentration यहां पर 0.4 वाई second के case में a की concentration 0.3 एक्स लिख दो बी की concentration 0.2 यहां पर यह लिख दो रेट लो ने क्या वो नहीं है पावर पावर ढूंडनी पड़ेगी एक्सपरिमेंट डाटा से एक्सपरिमेंट डाटा दे दिया कि पावर ढूंडो और बताओ क्या है सबसे पहले मैंने यह चूज किया कि मैं एक्सपरिमेंट टाटा कौन सा सेलेक्ट करूं उसको सेलेक्ट करने के लिए मैंने वह दो वैल्यू चूज करी जहां पर मुझे सेम लग रहा था ताकि मेरी अगर मैं इस से बहुत हूं यह चूज कर गे हो जाएगा कैसे क्टिंग करोगे यह फोर पे जाएगा ठीक है इसकी cutting करोगे यह 2 पे जाएगा मैक्स आपको करना पड़ेगा यह ध्यान रखना अब मेरे पास आंसर बचेगा 4 यहां पूरा cut करने के बाद 2 और उसकी power y ठीक अब इसको ऐसे लिख सकते है 2 2 2 दा 4 यह power बना दी 2 y तो y की value क्या हो जाएगी 2 y की value क्या हो जाएगी 2 so this is the answer की why मेरा 2 आचुक है why मेरा क्या आचुक है 2 आचुक है clear है तो कुछ मुश्किल नहीं है सिरफ आपको rate को select करना आना चाहिए कि आपने किस तरह से उसको select किया ठीक कर लोगे select किस तरह से select करने सिरफ कौन सा जुरूरी नहीं है कि data सेम देखो अगर आपकी calculation बहुत अच्छी है बहुत ही जादा अच्छी तो जिस मर्जी से यूज कर लो answer सेम ही आते है but होता यह है कि same को select करो ताकि आप cutting कर सको और आपको easiest method से आप इनकी answer निकाल सको तो मैंने y की value 2 निकाल लिया है अब यहां से same रखते है मतलब 1 और 1 इनको same रखते है तो अभी select करेंगे कौन सा data लेना है उसकी बात करते हैं कि कौन सा data select करेंगे first और third किसको किस से divide करना है तो देखो 2.4 और 6 यह बड़ा है 24 हो जाएगा तो rate 4 divided by rate 1 यह आप खुझ से देखना कि किसको उपर रखो किसको denominator में रखो rate first यह बहुत अच्छे से धियान रखना ताकि आप इसमें क्या हो confused ना हो जाओ अगर जरा से भी confused हो गए 5 by marks से question आ जाते है यह तो क्या हो जाएगा इतना easy सा question है marks बिल्कुल चले जाएगे आपके बिल्कुल easy से इनकी calculation हो जाती है rate 4 rate 4 यह री value कितनी है 2.4 into 10 raise to power minus 2 rate first वो कितना है 6.0 into 10 raise to power minus 3 k k a 0.4 x 0.1 y 0.1 x 0.1 y ठीक है अब इनकी cutting करते हैं y यह देखो यह cut हो जेगा यह cut हो जेगा इसकी cutting करोगे 6 4 दे 24 आपके पास क्या बचेगा 4 अब उदर बचेगा 4 x इसको ऐसे रीख सकते हैं x की value 1 x की value 1 ठीक है कुछ cut नहीं हो रहा था तो मैंने उसको as it is power 1 लिख दिया तो x की value क्या आगी आपके पास 1 x की value क्या आगी 1 तो simple सी cutting करी और मेरे पास answer आ चुके हैं ठीक है अब आगे क्या करना है इसको अब रब कर देते हैं hopefully आपको clear होगा कि कैसे आपने data select करना है जुरूरी नहीं है कि same same data मिले तो लेकिन calculation इसी तरह से करते हैं तो ध्यान रखना अब मेरे पास expression क्या था सबसे पहले rate is equal to k a b a की power मैंने x लिए हुई थी b की power y लिए हुई थी आप x y की जगा कुछ भी यहाँ पे zoom कर सकते हो अब मेरे पास x की value आगी 1 y की value आगी 2 अब मैं put करूँ rate expression मनाए rate is equal to k a power 1 है लिखने की ज़रूरत नहीं b power 2 है तो मेरे पास यह expression बन गया अगर मैं low mass action को देखती तो फिर क्या आता a के आगी 2 आना था तो यह गलत हो गया ना इसलिए rate low बोलता है experimental data को check करो यह मैंने experimental data चेक करके expression बना लिया determine the rate low यह मेरा rate low determine हो गया and rate constant of the reaction अब आपने इसमे rate constant निकालने है rate constant को निकालने के लिए क्या करना है इसमें से न सबसे easy वाली calculation को ढूँडना सबसे easy वाली शाहेद मेरे को यह 0.1 0.1 वाली लग रही है इसका rate कितना है 6 into 10 raise to power minus 3 is equal to rate constant मुझे निकालने A की concentration कितनी है 0.1 B की भी कितनी है 0.1 लेकिन उसकी power है 2 तो बस इसको solve कर देना और किये निकाल देना easiest calculation होती है इसमें अराम से answer निकल जाएंगे बढ़ आपको निकालने आने चीए कि करना क्या है ठीक है वहाँ क्या हो जाता है electro chemistry में थोड़ा सा time लग जाता है calculation करने में यहाँ इतना time नहीं लगेगा अराम से answer निकल जाएंगे ठीक है बस ध्यान रखना कि data उठाऊं कौन सा करने के लिए ठीक अब उसके बाद यह next question आ गया अब आपने क्या किया इना chemical reaction A से B बन रहा है initial rate of the reaction यह आपको ऐसे दे दिया data A की यह दे दी same same और B की यह दे दी clear और यह उनका rate दे दिया reaction complete ठीक तो इसके बाद आपने क्या करना है what is the order of the reaction with respect to A and B यह question आप खुद से करोगे अगर आपसे नहीं होगा फिर मैं आपको कराऊंगी इस वले question में आपको बता देती हूँ जब आपका order पुछा जाए किसका order क्या है आपने ना power check करनी है A की उपर 1 लिखा हुआ है तो आप बोलोगे with respect to A order of the reaction है 1 order of reaction 1 with respect to B order of the reaction क्या है 2 overall order of the reaction क्या है 1 plus 2 3 order में आपको बाद में बताऊंगी order होता क्या है बट अभी आपको यह धियान रखना है कि अगर आपसे पूछ लें कि order क्या है तो वो जोन की power निकल रही है ना वो उसका order होता है order निकाल दो A का order 1 B का order 2 total order overall order of the reaction उन दोनों को plus कर दो आपका answer आजाएगा clear है तो यह question आपने खुद से करना है अब यह मैं यह वाला खुद से करोगे ठीक अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो पूछ ले ना जैसे आपको calculation सिखाई वैसे करनी है the chemical reaction between A and B is first order with respect अब उन्हें ना यह बता दिया आपको rate is equal to A and B इन दोनों के बीच में हो रही है A is first order यह 1 है यहाँ 0 है यह 0 order की है with respect to B fill in the blanks of the following table मुझे order पता लग चुका है मुझे वही उल्टा करना है अभी power पता है power से हमने concentration निकालनी है तो पहले दो select कर लेते हैं मैं इस blank को fill करूँगी बाकी blank आपने खुद fill करने है यह वाला blank fill करके दिखा रही है तो अभी यह वाली power बड़ी यह बड़ा नंबर है यह छोटा नंबर है तो करेंगे rate second divided by rate first is equal to K K A उसकी power दे रखी है B उसकी power दे रखी है A उसकी power सब गीवन है सिरब मुझे यहां से किसी A की concentration निकाल ली है rate देखो second का कितना है 4 4 इंटू 10 raised to power minus 2 K उसके बाद A की concentration नहीं दे रखी X ले लो उसकी power 1 है यह धियान रखना B B की concentration दे रखी है 0.2 उसकी power 2 है जीरो है डिवाइड वाइड वाइड अब फर्स्ट पे आ जो फर्स्ट की कितनी है 2 इंटू 10 raised to power minus 2 K A की concentration दे रखी है 0.1 1 B की कितनी दे रखी है 0.1 लेकिन उसकी power कितनी है 0 anything raised to power 0 1 होता है सबको पता है चीक है तो यह तो 1 हो जाएगा कट करके यह तो 1 हो गया क्या बचेगा 4 इंटू 10 raised to power minus 2 2 इंटू 10 raised to power minus 2 K से K cancel यह 1 हो जेगा कट करके इदर 1 कर देंगे कट नहीं करते इनको 1 लिख देते है X 0.1 multiply 1 multiply 1 clear है यहाँ पे क्या कर दिया अब इसको इदर shift कर दो 4 इंटू 10 raised to power minus 2 इंटू में 0.1 divided by 2 इंटू 10 raised to power minus 2 is equal to clear है minus 2 से minus 2 cancel यह 2 आजेगा इसको इसे multiply करेंगे concentration हो जाएगी 0.2 और सारी ठीक है तो यहाँ पे fill up हो चुका है मेरा 0.2 बाकी आपने fill करने है ठीक है बाकी आप fill करोगे कि किस तरीके से fill करने है hopefully हो जाएगे फिर भी बोल रही हूँ कुछ प्रॉब्लम हो तो पूछ लेना ठीक अब उसके बास rate constant rate constant यह जो k निकालते हो the rate constant is denoted by k it is also known as reaction rate constant or reaction rate coefficient it is dependent on the temperature ठीक है यह कोई भी chemical reaction होगी rate constant किस पर depend करता है temperature पर ठीक इतना ध्यान रखना ही खोशन आ सकता है तो कोई भी chemical reaction है rate law के according हम उसका order निकालते है तो यह coefficient जो है a और b नहीं होंगे x और y कुछ भी हो सकते है और इसको हटाने के लिए k k rate constant है which is depend on the temperature of the reaction clear तो यह ध्यान रखना है order of a reaction the sum of power of concentration यह जो आपको यहाँ पर a और b नहीं x और y जो दे रखे होते हैं power होगी कि कितना concentration of reactant की requirement है ठीक है कितनी requirement है जो कि experimental data से पता लगता है देखके नहीं पता लगता है experimental data से पता लगता है उनका जब sum कर देते हैं the sum of power of concentration of the reactant यह सबसे important है rate law expression is known as order of the chemical reaction तो जो हो यहाँ पर आप experimental data से निकालोगे आपने क्या करना है बस उनका sum कर देना है ठीक है experimental data से a reaction is first order in A and second order in B यह आपको A और B दे दिया इससे product बन रहा है अब वोना आपको direct बोल रहे है rate directly proportional to A first order and B is of second order यह expression बन चुका है directly proportional को हटा के भी K लगा देते है constant लगा दिया ठीक है यह बन गया सबसे पहले तो यह काम कर ले न write that differential rate equation यह मैं बना चुकी हूँ differential rate expression के question आजाए न तो कहीं बारी हम confuse हो जाते कि दिया क्या हुआ है question के अंदर तो वो जो first expression था न जिसमें 1 by 2 करके वो minus power फिर positive वो जो आपको मैंने सबसे पहले rate of expression बनाने सिखाए आप वो भी लिख देना यह भी expression बना के आजाना और वो जो first time आपने बनाये था ऐसे वाला कि 1 by A D D A by DT minus is equal to D B by DT तो यह वाले expression भी बना के आजाना ठीक है मोका मत देना examiner को कि आपके marks करें ठीक यह दोनों expression आपने बना लेनी है उसके बास second part क्या है How is the rate affected or increasing the concentration of B three times ठीक तो यह मेरा case 1 है ठीक जो case 1 नहीं है इसको reference ले लो यह आपका reference है अब case 1 वो बोल रहे हैं कि concentration rate कितना effect होगा जब concentration B की तीन डुना बढ़ा देंगे तो इसी में कर दो बस rate is equal to K एक तो कुछ नहीं बोला ऐसी रहने तो B की concentration को 3 times increase कर रहे हैं 3 B power 2 3 3 दा 9 क्योंकि 3 की power रहना है 3 3 दा 9 तो बाक्की सारा तो same हो जेगा क्या बनेगा क्या बनेगा यहाँ पर rate B2 यह बार कर दिया इस 9 को आगे ले जो rate 9 K A B 2 तो कितने times increase हो रही है 9 times कितने time increase हो रही है 9 times अगरा कुछ नहीं है how is the rate affected when the concentration of both A and B are doubled दोनों की concentration को double कर दिया तो इस expression में put करते हैं rate directly proportional to यहाँ पर कर दे 2 A1 2 B2 इदर 2 को उसे 2 ही रह जेगा 2 to the 4 ठीक है 2 और यहाँ पर 4 कितने time increase हो जाएगी 8 times कितने time क्योंकि product करना है न यहाँ से 2 आ गया यहाँ से 2 to the 4 2 into 4 8 times clear है हो जाएगा easy है और इस type के question भी paper में आते हैं यह question आप खुद करोगे चलो एक माही करा देती हूँ for a chemical reaction A plus B gives P product बन रहा है आपको rate expression rate law के according आपको expression experimental data से जो मैंने बनाने सिखाई उन्होंने अपने आप ही दे दिये यह दे दिया अब आप से क्या पूछ रहे है what is the order of the reaction तो इस तरह का question आजे ना पहले बताओगे A का order half है B का order 2 है overall order भी बताना अन्हां मतलब आप पूरा बताना overall order इस तरह से plus कर दे ना इनको ठीक है आप A का भी अलग से बता के और B का भी बताओ overall भी बुच्छों उन्होंने चाहे overall ही है लेकिन पूरा बता के आनो ठीक है इस तरीके से Conversion of molecule X to Y X से Y बन रहा है follows second order kinetics मतलब rate is equal to rate किस पर depend होता है reactant पे with raise to some power और वो उन्होंने बता दी कि second order है मतलब 2 है rate के X यह 2 is the concentration of X is increased 3 times अब इसकी concentration को 3 times अलग से करके लिख लेते हैं 3 times increase कर दिया 3 times increase कर दिया 3 तरीजा 9 तो rate is equal to 9 K X तो कितनी speed बढ़ जाएगी 3 times increase to 3 times how is the rate of reaction rate of formation of Y तो formation तो उसकी 3 times 9 time increase 3 times भी 9 time increase हो जाएगी 3 तरीजा 9 clear है ध्यान रहेगा ना की कैसे करना है फिर उसके बाद है reaction is second order with respect to the reactant how is the reaction of rate affected if the concentration of reaction एक बार वो double हो रही है एक बार half हो रही है तो expression क्या बनेगा rate is equal to K A और second order की है एक बार उसकी concentration double होगी और एक बार उसकी concentration is reduced to half expression क्या बनेगे rate k A 2 rate is equal to k A 2 और जो उन्होंने भोला है अब बीच में add कर देते हैं concentration of reaction is doubled 2 A और half क्या बन जाएगा ये 2 to the 4 पुरा expression same 4 और यहाँ पे 1 by 4 ठीक बाकी सारा same रहने वाला है क्या रहेगा rate 4 k A square rate k A square ठीक है 4 time increase हो जाएगी 1 by 4 time decrease हो जाएगी clear है तो ये भी आप से हो जाना चाहिए ठीक है अब उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे बस अब इतना छोड़ देते हैं इसके बाद का next class में करेंगे ठीक है next class में तो I hope आपको clear होगा हर एक definition को properly देखना और जितने question कराएए जो मैंने बीच में skip किया सारे question